प्रोड़क्ट का नाम है सी बक्तोर्न जूस सी बक्तोर्न का नाम आया है तो आप लोगों को हिमाले बर्वत की याद आ गई होगी और रामाल काल से जो संजीवनी बूटी का जिक्र किया गया है लोग तो इसको संजीवनी बूटी बताते हैं इसमें कितने गुण है उन सब को जालने के लिए इस वीडियो में लास्तक रहना है दोस्त, C. बक्तोर्न जूस, हमारे औरेटेक्स कंपनी का है, इसके अंदर ओमेगा 3, ओमेगा 6, ओमेगा 7 और ओमेगा 9 तक है किसी भी फल के अंदर इतनी प्रोपर्टीज नहीं है किसी फल के अंदर तो इसके अंदर और क्या है इसके अंदर है और बिटामिन C बिटामिन E, अमीनो एसिड लिपिट, डीटा कैरोटेन लाइकोपिन और इसके अलाबा प्रो बिटामिन खनिश, एवं बायलोजेकल जो एक्टिव तत्त होते हैं ये प्रिचुर मातरा में इसके अंदर मिल जाते हैं दोस्त ये इम्यून सिस्टम को जवर्दस्त कर देता है इसका प्रियोग कैसे करना है, कब करना है कितना लेना है, ये मैं इस वीडियों बताऊंगा उससे पहले जान लेते हैं कि ये किन-किन समस्याओं में काम करेगा तो सबसे पहले ये समझ लो कि सरीर में जो इंसूलेशन होता है उसको ये मैनिस करता है जो हमारे एथलीट होते हैं उनको बेहतर प्रदर्शन करने के लिए मदद करता है और उनकी सहन सक्ति को बढ़ाता है इसमें मौझूद पी-ए-े-स चुतत होते हैं ये उतकों को तोटने से बचाते हैं जैसा कि आपको पता है कि हमारा सरीर उतकों से मिलकर बना है ये प्रोडक्ट अगर ये उज़करते हो तो सरीर में जो उतक है उनको तोटने से बचाता है अगर तनाव रहता है आप इस्टूडेंट है या फिर ऐसे जाब करते हैं जहां पर आपको ज़्यादा अपना माइंड इस्तेवाल करना परता है तो इस्टेश हो जाता है तनाव हो जाता है तो ये आपके बहुत काम आएगा इसको आप यूज करिएगा कैंसर सेल्स को ये आपके बोडी में बंडी नहीं देता है डाइबटीज में बहुती लाबकारी होता है एवं मास पेसियों को मजबूत करता है थाइराइड को भी कंट्रोल करने का दम है इसमें लिवर को हेल्दी बनाता है इसमें मौझूद एंटियोक्सिडेंट तत ब्रें ट्यूमर के विकास को रोक देता है रेडियो एक्टिव गुण होने के कारण सरीर को होने बारे बिकरण से बचाता है आपने देखा होगा कि जब हमारे अंतरिच्छ यातरी अंतरिच्छ में जाते हैं तो इसी चीज का प्रियोग करते हैं महां भी जाके या फिर हमारे जो है सेना के वो जब हुचाईयों पर रहते हैं पाड़ों पर रहते हैं तो इस चीज का प्रियोग किया जाता है यह चीज दी जाती है उनको प्रतोदक छमता को बलाता है बजन को भी कंट्रोल करता है और क्या बताओं सर के बाल से लेकर के पैर के नागून तक यह पोस्ण द आते हैं या पिर आपकी तुचा में दाग दब्बे आ जाते हैं तो इसका यूज करवाईएगा आँखों की रोसनी को भी बढ़ाता है ये एक जिमास और ऐसे में भी लाबकारी है अगर आपके चेहरे पे पिंपल्स आ रहे हैं दाग दब्बे बन रहे हैं जायां बन रहे है तो इसका प्रियोग आप कर सकते हो ये बहुती लाजवाब अउसदी है आपको पता है कि हमारा संत्र होता है संत्र से बारा गुना जादा बिटामिन C मौझूद होता है संत्र से बारा गुना जादा गाजर से तीन गुना जादा इसके अंदर बिटामिन E होता है और जो हम पाच गुना जादा इसमें SOD होता है तो इसकी खूबियां तो आप जानी चुके हो अब यह जान लो कि कब और कितना लेना है आपको आधा गिलास पानी लेना है मैंने इसमें डाला हुआ है और यह धक्कन आता है इसका यह 30 ml का है यह इसमें ml बने हुए है इनको ले करके जा सकते हो अभी लेना कब है यह लेना है आपको सुबय खाली पेट खाना खाने से एक घंटा पहले और साम को भी आपको खाना खाने से एक घंटा पहले लेना यह 500 ml की बोटल है 500 ml की जो कीमत है वह 999 में रुपए है अगर आप औरे टेक्स के साथ जुड़े हुए है और के आप distributor हैं तो यह आपको बहुत कम कपड़ेगा तो इसकी DP है 825 रुपए और दोस्त इस पर विजनिस वालू मिलता है 375 वीवी यानि कि अगर आप अगले महिने खरीदारी करते हो अपनी 300 वीवी की तो 375 का सामान आपको फिरी मिल जाएगा यानि कि आपके 825 रुपए में से 375 और कम हो जाएगा ये बहुत सस्ता पड़ता है आपको जाके अन कमपनियों का सी वक्तों जूस बहुती कोस्टली है अगर टेबलेट भी आप लेने जाओगे तो वो भी 1000 रुपए से उपर का आपको बॉक्स मिलेगा उसका लेकिन इसकी तो बात ये लग है तो इसको कांच के आपको गिलास में लेना है स्टील के बरतर में नहीं लेना है पीतल के बरतर में नहीं लेना है कोई मेडिशन अगर आप यूज़ करते हो तो कांच के वरतन में ही उसको यूज़ करना है सुबह साम लेना है और इसके एक घंटे के बाद ही आप कुछ खा सकते हो दोस्त मुझे लगता है कि यह जानगारी आपको पसंद जरूर आई होगी तो सी बक्तोन के बारे में बहुष सारी लोग जानना चाहते हैं तो इसके बारे में जानने के लिए इस वیडियो को पूरा देखना है और अपने मिलनेवालों को भी आप भे सकते हो इसको क्योंकि उन्हें भी इसकी बहुत जरूरत है इमुनिटी सिट्रम को पढ़ाने के लिए तो दोस्त अभी तक जिन भाईयों ने अपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है